जीतेंद्र का परिवार बेहद गरीब था, जो श्याम सदम चौल, गोरेगांव में रहता था। ज्वेलरी सप्लाई करते करते बने बॉडी डबल। जीतेंद्र जब बड़े हुए तो अपने पिता के बिजनेस में हाथ बटाने लगे। इसी सिलसिले में एक दिन वे फिल्म मेकर वी शांताराम से मिले। फिर अक्सर ज्वेलरी सप्लाई के सिलसिले में जीतेंद्र का शांताराम की फिल्म कंपनी में आना जाना लगा रहता था। इसी दौरान उनके मन में हीरो बनने की इच्छा जाग गई। उन्होंने भी शांताराम से किसी फिल्म की शूटिंग देखने की इच्छा जताई। शांताराम ने कहा, सिर्फ शूटिंग देखने से काम नहीं चलेगा, काम करोगे। जीतेंद्र ने तुरंत हामी भर दी। फिल्म नवरंग की शूटिंग के दौरान जीतेंद्र को छोटे मोटे काम मिल जाया करते थे, लेकिन एक दिन ऐसा आया जब जीतेंद्र की किस्मत चमक गई। ये किस्सा उन्होंने खुद द कपिल शर्मा शो के दौरान सुनाया था। जब कपिल शर्मा ने उनसे पूछा था कि क्या आप स्ट्रगल के दिनों में हीरोइन के बॉडी डबल बने थे, इस पर जीतेंद्र ने कहा था, हाँ, मैं फिल्म सेहरा की शूटिंग के दौरान जूनियर आर्टिस्ट था। मुझे शांताराम जी की चमचागिरी करनी पड़ती थी। मैं उस वक्त कुछ भी करने को तैयार था। तो एक दिन बीकानेर में शूटिंग के वक्त हीरोइन संध्या जी की कोई बॉडी डबल नहीं मिल रही थी। शांताराम जी ने मुझे संध्या जी का बॉडी डबल बना दिया और इस तरह मेरी फिल्मों में एंट्री हुई। शुरुआत में जीतेंद्र को काम तो मिला, लेकिन छह महीने तक कोई फीस नहीं मिली। उनसे वी शांताराम ने वादा किया था कि जूनियर आर्टिस्ट के तौर पर उन्हें हर महीने 105 रुपये दिए जाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। फिर जब वी शांताराम ने जीतेंद्र को 1964 में फिल्म गीत गाया पत्थरों ने से ब्रेक दिया और तब अपनी पहली फिल्म की फीस के तौर पर जीतेंद्र को सौ रुपये मिले। गीत गाया पत्थरों ने से जीतेंद्र को ब्रेक तो मिला, लेकिन फिल्म फ्लॉप रही। ऐसे में जीतेंद्र को फिर छोटे मोटे रोल करके गुजारा करना पड़ा। हालांकि उनके मन में अब भी सोलो लीडिंग स्टार बनने की तमन्ना थी। उन्नीस सौ सड़सठ में रिलीज हुई फर्ज जीतेंद्र के करियर की पहली हिट फिल्म साबित हुई, लेकिन बतौर लीड स्टार फिल्म इंडस्ट्री में जमना उनके लिए आसान नहीं था। एक बार फिल्म मेकर सुबोध मुखर्जी ने जीतेंद्र से कहा कि वो उन्हें लेकर एक सोलो हीरो फिल्म बनाना चाहते हैं। जीतेंद्र खुश हो गए, लेकिन तभी सुबोध ने एक शर्त रखी। उन्होंने कहा, मैं फिल्म तभी बनाऊंगा जब हेमा मालिनी इस फिल्म में काम करेगी। दरअसल उस दौर में हेमा मालिनी का स्टारडम किसी मेल सुपरस्टार से कम नहीं था। हेमा जिस फिल्म में होती थी उसके सफल होने की गारंटी सौ प्रतिशत रहती थी। जीतेंद्र भी ये बात भांप गए कि अगर हेमा उनकी हीरोइन बन जाए तो उनकी भी नया पार लग जाएगी और वो भी बतौर हीरो स्थापित हो जाएंगे। मगर ये इतना आसान नहीं था। उस समय हेमा के करियर के फैसले उनकी मां जया चक्रवर्ती लेती थी। जब जीतेंद्र ने उन्हें फिल्म के बारे में बताया तो उन्होंने मना कर दिया।
जीतेंद्र उनके पीछे पड़ गए और कहा, आपकी बेटी अगर मेरे साथ फिल्म कर लेगी तो मेरा करियर बन जाएगा। आखिरकार जया मान गईं। जीतेंद्र ने ये बात सुबोध मुखर्जी को बताई और उन्होंने झट से हेमा को फिल्म में साइन कर लिया। हेमा को साइन करके डायरेक्टर ने जीतेंद्र को किया फिल्म से बाहर। आगे मामले में ट्विस्ट तब आया जब सुबोध मुखर्जी ने फिल्म में जीतेंद्र के बजाय शशि कपूर को हीरो के तौर पर साइन कर लिया। ये बात जानकर जीतेंद्र के पैरों तले जमीन खिसक गई। जब उन्होंने सुबोध से इस बारे में पूछा तो उन्होंने कहा, फिल्म के प्रोड्यूसर और फाइनेंसर ने कहा है कि जब हीरोइन हेमा मालिनी है तो हीरो भी बड़ा कास्ट करो, जीतेंद्र को लेने की क्या जरूरत। इसलिए मैंने शशि कपूर के साथ फिल्म अनाउंस कर दी। जीतेंद्र ने जब सुबोध से कहा कि हेमा मेरी वजह से फिल्म में आए हैं तो उन्होंने दो टूक कह दिया कि हम यहाँ बिजनेस करने बैठे हैं। जीतेंद्र इस बात से मायूस हो गए, लेकिन इसी दौरान वी प्रसाद ने उन्हें फिल्म जीने की राह का ऑफर दिया। ये फिल्म सुपरहिट हो गई और जीतेंद्र चमक गए, जबकि हेमा और शशि कपूर स्टारर फिल्म अभिनेत्री बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप साबित हुई। जीतेंद्र ने हेमा मालिनी के साथ गहरी चाल, ज्योति, सम्राट, खुशबू, किनारा और मुजरिम जैसी फिल्में की हैं। हेमा की मां जीतेंद्र से करवाना चाहती थी बेटी की शादी। जब जीतेंद्र बड़े स्टार बन गए तो हेमा की मां जया चक्रवर्ती को वे अपनी बेटी के लिए परफेक्ट लगे। जया हेमा की उनसे शादी करवाना चाहती थी। दरअसल तब हेमा का अफेयर धर्मेंद्र से चल रहा था और संजीव कुमार भी हेमा से शादी का प्रस्ताव उनके घरवालों के सामने रख चुके थे। हेमा की मां को न संजीव कुमार पसंद थे और न ही धर्मेंद्र। वे नहीं चाहती थी कि हेमा की इन दोनों में से किसी स्टार से शादी हो, जबकि जीतेंद्र उन्हें बेटी के लिए पसंद थे। जया चक्रवर्ती ने बेटी हेमा की शादी जीतेंद्र से फिक्स कर दी थी और चेन्नई में दोनों साथ फेरे भी लेने वाले थे। तभी धर्मेंद्र शादी के मंडप में जीतेंद्र की गर्लफ्रेंड शोभा को लेकर पहुंच गए और हेमा से उनकी शादी तुड़वा दी थी। इसके कुछ साल बाद जीतेंद्र ने 1974 में गर्लफ्रेंड शोभा से लव मैरिज कर ली थी। उन्नीस सौ तिरासी में जीतेंद्र ने फिल्म हिम्मत वाला में श्रीदेवी के साथ पहली बार काम किया था। दोनों की जोड़ी को काफ़ी पसंद किया गया। यही वजह है कि एक दौर ऐसा आया जब जीतेंद्र हर फिल्म में केवल श्रीदेवी के साथ ही काम करना चाहते थे। शक्ति कपूर ने एक इंटरव्यू में कहा था, जीतेंद्र को हिम्मत वाला में श्रीदेवी का काम इतना पसंद आया था कि उन्होंने डायरेक्टर राघवेंद्र से कहा कि वे अपनी सभी फिल्मों में उनके अपोजिट केवल श्रीदेवी को बतौर हीरोइन साइन करें। यही वजह थी कि हिम्मत वाला के बाद राघवेंद्र राव ने जब जानी दोस्त उन्नीस सौ तिरासी, जस्टिस चौधरी उन्नीस सौ तिरासी, तोहफा उन्नीस सौ चौरासी, सुहागन उन्नीस सौ छियासी, धर्माधिकारी उन्नीस सौ छियासी और दिल लगा के देखो उन्नीस सौ अट्ठासी फिल्में बनाई तो उन्होंने इनमें श्रीदेवी को ही लिया। एक इंटरव्यू में जीतेंद्र ने फिल्म हिम्मत वाला में श्रीदेवी के साथ काम करने के बारे में बात की थी। उन्होंने कहा था, श्रीदेवी के साथ काम करने की सलाह मुझे रेखा ने दी थी। एक दिन मैं और रेखा श्रीदेवी की कोई तेलुगु फिल्म देख रहे थे। रेखा ने मुझसे कहा, तुम्हें श्रीदेवी के साथ जरूर काम करना चाहिए। उस वक्त रेखा के पास हिम्मत वाला के लिए डेट्स नहीं थी।
वे फिल्म में काम करने से मना कर चुकी थीं। ऐसे में मैंने राघवेंद्र राव को श्रीदेवी को कास्ट करने का सुझाव दिया और वे मान गए। इस तरह हिम्मत वाला में श्रीदेवी की एंट्री हुई। श्रीदेवी का डांस में कोई मुकाबला नहीं था। जब हिम्मत वाला की शूटिंग के दौरान डांस मास्टर हमें स्टेप सिखाते थे तो श्रीदेवी केवल दो रिहर्सल में ही स्टेप सीख जाती थी और मैं कई बार प्रैक्टिस करता था, लेकिन वे भी मेरे साथ तब तक रिहर्सल करती थी जब तक मैं अपना डांस स्टेप परफेक्ट तरीके से न कर लूँ। जीतेंद्र ने साउथ की अस्सी फिल्मों की रीमेक में काम किया है, जो एक रिकॉर्ड है। 1975 के आसपास जब जीतेंद्र को बतौर हीरो फिल्में मिलना बंद हो गई तो उनकी फाइनेंशियल कंडीशन काफ़ी खराब हो गई थी। इसके बाद जीतेंद्र दूसरी बार तब दिवालिया हुए जब उन्होंने फिल्म प्रोड्यूस करने के बारे में सोचा। 1982 में उन्होंने फिल्म दीदार ए यार बनाई जो कि फ्लॉप साबित हुई। इससे जीतेंद्र को काफ़ी नुकसान हुआ। खराब आर्थिक स्थिति से उबरने के लिए जीतेंद्र ने आठ साल में साठ फिल्मों में काम किया। उन्होंने एक इंटरव्यू में कहा था, मैंने आठ साल में लगातार साठ फिल्में इसलिए की क्योंकि ये सच है कि 1980 के दौर में मैं काफ़ी इनसिक्योर था। मैं गोरेगांव की चौल से उठा व्यक्ति हूँ। मैंने वो समय देखा है जब मेरे घर में पंखा लगा था तो पूरी चौल के लोग उसे देखने के लिए आए थे। मैंने बुरा दौर करीब से देखा है, इसलिए मैं पागलों की तरह काम करता था। जीतेंद्र तेईस साल से फिल्मों से दूर हैं, लेकिन इसके बावजूद वे 1512 करोड़ रुपए की संपत्ति के मालिक हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक अपने production house Balaji Telefilms, Alt Balaji और बालाजी मोशन पिक्चर के जरिए उनकी सालाना कमाई 300 करोड़ रुपए तक है। जीतेंद्र ने कुछ साल पहले एक इंटरव्यू में कहा था, 20 से ज़्यादा साल हो गए, मैं जॉबलेस एक्टर हूँ। मैंने अपना एक रुपया नहीं कमाया है। शोभा पत्नी और एकता बेटी सब काम संभालती हैं। मेरा योगदान केवल इतना है कि मैंने उस पैसे को सही जगह इन्वेस्ट किया है जो कि उन्होंने कमाया है और वो सारे इन्वेस्टमेंट मेरे लिए फ़ायदेमंद साबित हुए हैं। जीतेंद्र ने एक इंटरव्यू में कहा था कि वे पहले खूब सिगरेट और शराब पीते थे, लेकिन 22 साल पहले ये सब छोड़ चुके हैं। जीतेंद्र ने कहा था, जवानी के दिनों में मैंने अपनी हेल्थ के साथ जितने खिलवाड़ करने थे सब कर चुका, लेकिन जब मैं 60 साल का हुआ तो मैंने ये सब छोड़ दिया। लोग मुझे इस उम्र में भी फिट होने पर कॉम्प्लीमेंट देते हैं तो मैं उन्हें भी ये सब छोड़ने की सलाह देता हूँ। आज के दौर में मुझे सलमान खान और ऋतिक रोशन की फिटनेस बहुत अच्छी लगती है।